हेलो फ्रेंड्स, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आ रहा है क्रूड ऑयल में और साथ ही हमारे क्या टारगेट्स रह सकते हैं क्रूड ऑयल और USOIL में। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 23 अगस्त 2023 को यानी कि वेडनेसडे को क्रूड ऑयल में क्या डाटा है और क्या हमारे टारगेट्स यहाँ पर रह सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्रूड ऑयल में आज बहुत ज़्यादा मूव हमें देखने को नहीं मिला है। यहाँ पर ट्वेंटी सेवन्थ को, I am sorry, twenty second अगस्त को यहाँ पर जो है हमारे जो डाउन साइड का जो TARGET है वो एक TARGET यहाँ पर अचीव हुआ और उसके बाद हमारे नेक्स्ट जो TARGET है वो एक्टिव नहीं हुआ, क्योंकि इसके नीचे अगर क्लोजिंग आती तो उसके बाद वो एक्टिव होना था। तो लेकिन हमारे जो डाउन साइड का TARGET है वो अचीव हुए हैं और ऊपर के साइड के हमारे जो टारगेट्स थे वो यहाँ पर एक्टिव नहीं हुए हैं और इसलिए वहाँ पर कोई एंट्री का कोई चांस ही नहीं था। तो अब हम बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट डे यहाँ पर क्या चीज़ें हो रही हैं। तो आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा एक डाउनफॉल तो देखने को मिला ही है और नीचे की ओर को फोर्स भी लगी हुई है। तो हम उसका रीज़न जान लेते हैं। उसका रीज़न मैंने आपको जैसे कि पिछली वीडियो में कहा था कि जो ईरान है वो अब उसके ऊपर जो सैंक्शन लगा रखे थे यूनाइटेड स्टेट्स ने, अब उन्हें वो मान नहीं रहा है और उसकी वजह से उसने अब जो सैंक्शन एक लगाए हुए थे यूनाइटेड स्टेट्स ने कि एक पर्टिकुलर लिमिट तक ही वो क्रूड ऑयल की सप्लाई कर सकते हैं, उसे वो नहीं मान रहा है और उसने अपनी सप्लाई को बढ़ाना शुरू कर दिया है। अब अगर वो अपनी सप्लाई को बढ़ा रहा है तो सप्लाई बढ़ने की वजह से मार्केट में क्रूड ऑयल को जो है नीचे यहाँ पर आ रहा है, वो एक कारण है। इसके अलावा जो सेकंड कारण यहाँ पर है वो है चाइना। चाइना की कंटिन्यूसली जो डिमांड है वो डिक्रीज़ हो रही है। रीज़न उसका है कि जहाँ यहाँ की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो नहीं हो पा रही है और जो रिसेंट डाटा आ रहा है चाइना की तरफ से वो भी इम्प्रेसिव नहीं है, वो भी यही इंडिकेशन दे रहा है कि जो इकोनॉमी है स्लो डाउन हो रही है चाइना की। और क्योंकि चाइना जो है नंबर वन इंपोर्टर है क्रूड ऑयल का, इस वजह से जो क्रूड ऑयल है उसमें गिरावट हमें देखने को मिल रही है क्योंकि डिमांड में कमी आ रही है। तो डिमांड में कमी आ रही है और उधर ईरान की वजह से सप्लाई जो है वो इंक्रीज़ हो रही है। बाकी जो कंट्रीज़ हैं जैसे कि यहाँ पर सऊदी अरेबिया है, यूरोपियन कंट्रीज़ और जो रशिया है, उन्होंने अपोजिट साइड को फोर्स लगा रखी है क्योंकि वो प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा नहीं कर रहे हैं और जानबूझ के वो ताकि जो प्राइसेस हैं वो ऊपर की ओर को जाएं, उसके लिए उन्होंने मार्केट में जो सप्लाई है वो धीमी करी हुई है। लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर ये जो इफ़ेक्ट हैं वो पड़ रहे हैं जो कि टेम्परेरी इफ़ेक्ट हैं, तो इनका असर नेक्स्ट डे भी रह सकता है। और कल जो है यानी कि वेडनेसडे को डाटा आना है। अगर आपने हमारी डाटा वाली जो हम वीडियो लेकर के आते हैं आपके लिए वो अगर आपने नहीं देखी है तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखिए, क्योंकि कल काफ़ी इंपॉर्टेंट डाटा आने हैं। पीएमआई के डाटा बहुत सारी कंट्रीज़ के आने हैं और जो पीएमआई का डाटा होता है वो इंडिकेट करता है कि जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है वो कैसा है। अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन में ग्रोथ हो रही है, अगर मोस्ट ऑफ द कंट्रीज़ के जो पीएमआई हैं वो अगर अच्छे आते हैं, जैसे कि यूरोपियन कंट्रीज़ है, जापान है और साथ ही जो यूनाइटेड स्टेट्स का भी पीएमआई का डाटा आना है, अगर वो अच्छे आते हैं तो उसकी वजह से यहाँ पर क्रूड ऑयल के लिए भी वो अच्छी इंडिकेशन हो सकती है और उसकी वजह से ये इंडिकेशन मिलती है कि सर्वाइवल जो यहाँ पर रिकवरी जो है वो हो रही है जो इकोनॉमीज़ हैं उनकी, तो वो एक अच्छी चीज़ होती है क्रूड ऑयल के लिए। लेकिन अगर नेगेटिव डाटा ज़्यादा आता है तो वो एक नेगेटिव चीज़ क्रूड ऑयल के लिए भी हो सकती है। इसके अलावा यूनाइटेड स्टेट्स का और भी डाटा आना है, बिल्डिंग परमिट्स का डाटा आना है जो कि डॉलर इंडेक्स को मजबूत करता है। अगर डॉलर इंडेक्स मजबूत होता है तो क्रूड ऑयल जो है उसकी वजह से नीचे गिर सकता है। और इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट डाटा है वो क्रूड ऑयल का ही आना है और वो सुबह दो ए बजे भी, I am sorry two A M पर भी आना है और साथ ही शाम को एट पी एम पर भी आना है इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग। तो उस डाटा के ऊपर भी आप ज़रूर नज़र रखिए। अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो लिंक उसका आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे हम आपको लेटेस्ट अपडेट्स देते रहते हैं डाटा से रिलेटेड, तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। और ये जो डाटा आना है ये बताएगा कि क्रूड ऑयल की इन्वेंट्री बढ़ी है या घटी है, और क्रूड ऑयल के साथ साथ E I A weekly distillate stocks और साथ ही गैसोलीन इन्वेंट्री, इन दोनों का डाटा भी आना है आठ बजे ही, और वो भी हमें बताएगा कि क्रूड ऑयल में क्या रह सकता है। तो आठ बजे शाम को, दो बजे तो इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। रीज़न उसका है कि जो चाइनीज़ मार्केट और जो यूनाइटेड, I am sorry, जो इंडियन मार्केट है वो क्लोज हो चुकी होती है, और वही चाइना जो है नंबर वन इम्पोर्टर है, थर्ड इम्पोर्टर जो है वो जो है इंडिया है, तो उसकी वजह से यहाँ पर जो क्रूड ऑयल में बहुत ज़्यादा मूव दो बजे नहीं देखने को मिलता, लेकिन जो शाम को आठ बजे है वो उसका ज़रूर हमें इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। तो उसके ऊपर आप ज़रूर नज़र रखिए। और उस बेसिस पर अब हम यहाँ पे टारगेट्स भी देते हैं नेक्स्ट डे के लिए क्या हमारे TARGET रह सकते हैं। डाउन साइड को आप देख सकते हैं कि इस लेवल को, जो लेवल मैंने पिछले दिन यहाँ पर ड्रॉ किया हुआ था, उस लेवल पर इसने बहुत ज़्यादा रेसिस्टेंस लिया, I am sorry support लिया है, और अगर इसके नीचे रेड कैंडल की क्लोजिंग ही देता है तो उसके बाद हमारा डाउन साइड का ट्रेड बनता है। तो ये जो लेवल है वो यहाँ पर है सिक्स सिक्स थ्री वन का, और सिक्स सिक्स थ्री वन के नीचे अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा सिक्स सिक्स वन सेवन का रहेगा। वन आवर का टाइम फ्रेम की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, और उसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा सिक्स सिक्स जीरो टू का रह सकता है। इसके अलावा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर है, ऊपर की तरफ के टारगेट्स की हम बात कर लेते हैं, तो ये लेवल है, इसके ऊपर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आने दीजिए। सिक्स सिक्स फोर नाइन के ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा रहेगा यहाँ पे सिक्स सिक्स डबल सिक्स का, और इसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा रहेगा यहाँ पर सिक्स सिक्स सेवन नाइन का। तो ये क्रूड ऑयल में हमारे जो नेक्स्ट डे है उनके टारगेट्स मैंने आपको बताए हैं। और अब हम स्विच कर लेते हैं कि USOIL में क्या हमारे TARGET रह सकते हैं। तो USOIL में अगर आप ट्रेड लेना चाहते हैं तो आपका अकाउंट एक्सनेस पर होना चाहिए और Exness forex trading account open करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और सबसे ऊपर आपको लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक कीजिए और अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट एक्सनेस पर ओपन कर लीजिए। मेरा एक्सपीरियंस एक्सनेस के साथ बहुत बढ़िया रहा है, इसलिए मैं आपको भी ये रेकमेंड करता हूँ। और साथ ही आ, कैसे step account step by step account open करते हैं और मनी कैसे ऐड करते हैं, विड्रॉ कैसे करते हैं, पिप्स क्या होते हैं, स्प्रेड साइज क्या होता है, वो सारी की सारी वीडियोज़ आपको यहाँ पर आई बटन है उसमें मिल जाएंगी। और एक और वीडियो, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो मैंने अपलोड करी है, वो वीडियो जो है वो बहुत बढ़िया काम करती है, मीन्स वो स्ट्रेटजी की वीडियो है और उसमें जो फॉरेक्स ट्रेडिंग है उसके अंदर वो बहुत ही बढ़िया काम करती है। फॉरेक्स ट्रेडिंग ही नहीं, वो बाकी कमोडिटीज़, mcx में अगर कमोडिटीज़ है उसमें भी, और स्टॉक्स में, और निफ्टी और बैंक निफ्टी सब में वो अच्छा काम करती है। और इसमें क्योंकि मैं खुद उसका इस्तेमाल करता हूँ इसलिए आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और अपनी इम्प्रूव कर सक, कर सकते हैं अपने ट्रेडिंग के रिजल्ट को। तो उस स्ट्रेटेजी को भी मैंने आई बटन में यहाँ पर लिंक आपको दिया हुआ है, आप उस स्ट्रेटेजी को भी ज़रूर देखिए। बहुत ही बढ़िया स्ट्रेटेजी है, ईजी स्ट्रेटेजी है और बहुत ही इफेक्टिव स्ट्रेटेजी है, तो उसके ऊपर आप नज़र रख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि USOIL में हमारे क्या TARGET रह सकते हैं। तो USOIL में डाउन साइड के लिए यहाँ पर ये लेवल है 79.64 का। इसके नीचे आप रेड कैंडल की क्लोजिंग आने दीजिए वन आवर की, और अगर इसके नीचे रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET 79.41 हमारा यहाँ पर रह सकता है। और इसके बाद अगर भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET जो हमारा रहेगा वो रहेगा 79.20 का। और इसके ऊपर भी यहाँ पर ऊपर की तरफ के लिए ये लेवल है 79.87 का। इसके ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की वन आवर की कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा 80.11 रहेगा। और 80.11 के ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET 80.36 रहेगा। और 80.36 के ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है वन आवर वाली तो उसके बाद हमारा नेक्स्ट TARGET 80.53 रहेगा। तो दोस्तों ये है क्रूड ऑयल और USOIL में हमारे जो टारगेट्स हैं वो मैंने आपको बताए हैं और I hope आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। अगर वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल को अभी भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों जितना हो सके इन वीडियोस को शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, अपने जो सर्कल है आपका जो भी उसमें, और साथ ही अगर आप सोशल मीडिया पर हैं तो उसमें भी, ताकि और भी ज़्यादा बढ़िया रिस्पांस आए, ये जो नॉलेज है ये स्प्रेड हो और जितना ज़्यादा रिस्पांस आते हैं उतना हमारे लिए भी एक मोटिवेशन का वो काम करता है अगर हमारी वीडियोस पे अच्छे रिस्पांस आते हैं तो। तो दोस्तों ये था एनालिसिस USOIL और क्रूड ऑयल में, और मैंने आपको फंडामेंटल और टेक्निकली जो चीज़ें पॉसिबल हैं वो मैंने आपको बताई हैं। तो ये वीडियोस आपको सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई जा रही हैं, हम सेबी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर्स नहीं हैं। तो ट्रेड लेने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह लीजिए। और दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then have a nice day, good bye and thanks for watching. अपना खूब ख्याल रखिए, गुड बाय।